दोस्तों, यदि आप भी एक WordPress ब्लॉगर है तो आपको अपने WordPress blog को मेंटेन करने के लिए कई तरह के plugins की यहाँ पर जरूरत पड़ती होगी। आज के इस विडियो में मैं आपको top 10 ऐसे WordPress plugin के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं जिनकी हेल्प से आप अपने WordPress blog को बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर मेंटेन कर पाएंगे और इन 10 प्लगइन के माध्यम से आप अपनी ब्लॉगिंग की जर्नी को यहाँ पर ग्रो कर पाएंगे। और इन्हीं प्लगइन की मदद से आप अपने ब्लॉग के लिए एनालिटिक, SEO, अपने ब्लॉग पर अधिक सब्सक्राइबर और उन सब्सक्राइबर्स को आपकी पोस्ट को शेयर करने के लिए यहां पर विकल्प दे पाएंगे। इन top 10 प्लगइन को मैंने आज के इस विडियो में इसलिए भी शामिल किया है क्योंकि मेरे पास मेरे जो 5 से 6 ब्लॉग अभी रन कर रहे हैं उन सभी में मैं जो है इनका यूज भी करता हूं। तो आइए जानते हैं ये ऐसे कौन से प्लगइन है जिनका प्रयोग आप कब और कहां पर कर सकते हैं और इनका किस तरह से आपको यूज करना है ताकि आपको और अधिक बेनिफिट आपकी ब्लॉगिंग की जर्नी में हो सके। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सोलंकी, आप देख रहे हैं syes talk चैनल, जहां पर आपको यूट्यूब ब्लॉगिंग में एक money tips, educational helpful, technical support knowledge समय समय पर दिया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आपकी बात सेस के साथ। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने ब्लॉग में लॉगिन होकर आपको दिखा देता हूं कि यहां पर जो है मैं अभी 12 plugins का यहां पर यूज कर रहा हूं, जिनमें से 10 प्लगइन को मैं आपको यहां पर जो है सजेस्ट करने जा रहा हूं। इनमें सबसे पहले नंबर पर जो प्लगइन है वो है W P S hide login. W P S hide login plugin का प्रयोग करते हुए आप अपने जो ब्लॉग है उस पर अनवांटेड लोगों को विजिट करने से, हैकर्स को विजिट करने से यहाँ पर रोक सकते हैं। जब भी आप कोई नया ब्लॉग यहाँ पर लेते हैं, एक नया डोमेन लेते हैं, नया होस्टिंग लेते हैं, तो इसमें प्रोटेक्शन के लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना होता है। इसीलिए जो नए ब्लॉगर्स होते हैं, जो नए लोग इस फील्ड में आ रहे हैं, वो जो है प्रोटेक्शन का चार्ज बचाने के चक्कर में यहाँ पर जो है प्रोटेक्शन नहीं लेते हैं। ऐसे में हैकर्स के पास उनकी बेसिक जानकारी वो कई टूल्स की मदद से ऑनलाइन यहाँ पर जो है पता कर पाते हैं और उनके ब्लॉग को हैक कर सकते हैं। इसलिए यदि आप यहाँ पर चाहते हैं कि आप फ्री में अपने ब्लॉग को यहाँ पर प्रोटेक्ट करें तो आपको W P S hide login नाम के प्लगइन का यहाँ पर जो है प्रयोग करना चाहिए। मेरे पास ये प्लगइन यहाँ पर एक्टिव है, इसका मैं प्रयोग करता हूँ। ये प्लगइन आपका जो डोमेन नेम है उसके बाद जो डब्ल्यू पी एडमिन यहाँ पर लगकर लॉगिन का पैनल आता है वो पैनल ही यहाँ पर जो है गायब कर देता है। जब तक आप अपना यहाँ पर कोड नहीं डालेंगे, जब तक आप अपना यहाँ पर पासवर्ड नहीं डालेंगे, तब तक ये लॉगिन पैनल ही यहाँ पर जो है किसी थर्ड व्यक्ति को यहाँ पर नहीं दिखेगा, इनफैक्ट आपको भी नहीं दिखेगा। तो आप जो है इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका यूज किस तरह से करना है इसकी जानकारी जो है मैंने आपको इस वीडियो में दे रखी है। तो चलिए देखते हैं हमारा सेकंड प्लगइन कौन सा है। तो सेकंड प्लगइन जो आपको यहाँ पर कंपलसरी यूज करना चाहिए, जो बहुत ही यूजफुल होता है एक नए कंटेंट क्रिएटर के लिए, एक नए ब्लॉगर्स के लिए, वो है योस्ट SEO। योस्ट SEO नाम का ये प्लगइन आपको पूरे कंटेंट राइटिंग में आपकी पूरी ब्लॉग पोस्ट को लिखने में यहाँ पर हेल्प करता है और बताता है कि आपने टाइटल सही दिया है या नहीं, टाइटल में आपने कीवर्ड का प्रयोग किया है या नहीं, फर्स्ट पैराग्राफ में कीवर्ड का प्रयोग किया है या नहीं, इसमें इंटरनल लिंक लगाई है या नहीं, आउट लिंक लगाई है या नहीं, इमेजेस वगैरह लगाई है या नहीं, यानी कि आपको किस तरह से सही तरीके से SEO आपके ब्लॉग पोस्ट का करना है वो SEO पूरा यहाँ पर जो है सजेस्ट करके देता है। योस्ट SEO को किस तरह से प्रयोग करना है, इसका यूज़ किस तरह से होता है, इसके बारे में भी मैंने आपको इस वीडियो में जानकारी दे रखी है, जिसे देखकर आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। इस प्लगइन का भी प्रयोग मैं अपने ब्लॉग में यहाँ पर करता हूँ, जो कि यहाँ पर एक्टिव दिखा रहा है। जो थर्ड प्लगइन है जो आपको यूज़ करना चाहिए है वो है Google site kit. Google site kit Google का ही यहाँ पर प्रोडक्ट है, इसलिए इस प्लगइन पर कोई भी डाउट, कोई भी संदेह नहीं किया जा सकता। इस प्लगइन के माध्यम से आप एक ही जगह पर गूगल का एनालिटिक, गूगल सर्च कंसोल की रिपोर्ट, गूगल एडसेंस की रिपोर्ट, ये सारे डाटा जो है एक ही जगह पर यहाँ पर देख सकते हैं। अलग-अलग आपको विजिट करके इनके डाटा देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। कितने व्यूज आए हैं, किस कंट्री से आए हैं, कौन सी पोस्ट आपके ट्रेंड में जा रही है, किस तरह की स्पीड अभी आपके ब्लॉग पर यहाँ पर है, किस तरह का इंप्रूवमेंट आपको करने की जरूरत है, ये सारी चीज यहाँ पर जो है गूगल साइट किट आपको बताता है। गूगल साइट किट को किस तरह से इंस्टॉल करना है, किस तरह से यूज करना है, इसके बारे में जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। चलिए देखते हैं हमारा फोर्थ प्लगइन। हमारा जो फोर्थ प्लगइन है उसका नाम है one signal web push notification. ये one signal web push notification आपके ब्लॉग पर विजिट करने वाले हर एक नए व्यूअर को एक नोटिफिकेशन देता है कि आप जिस तरह से यूट्यूब में चैनल को सब्सक्राइब करते हैं उस तरह से आप इस ब्लॉग के पेज को भी सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आप जब अपने ब्लॉग पर कोई नया पोस्ट, नया आर्टिकल यहाँ पर लिखते हैं तो जो लोग आपके यहाँ पर जो है सब्सक्राइब करके रखते हैं उन्हें जो है एक नोटिफिकेशन जाता है और उस नोटिफिकेशन पर क्लिक करके वो आपका नया पोस्ट यहाँ पर पढ़ते हैं, जिससे कि आपके नए पोस्ट पर यहाँ पर जो है सीटीआर बहुत अच्छा आता है, व्यूज यहाँ पर जो है ज़्यादा आते हैं और उसके वायरल होने के, गूगल में रैंक होने के चांस यहाँ पर बढ़ जाते हैं। इसलिए आपको one signal web post notification का प्रयोग करना चाहिए। मैं भी जो है इसका यहाँ पर प्रयोग करता हूँ। हालांकि इसके अल्टरनेटिव भी मार्केट में यहाँ पर अवेलेबल है, जिनका भी प्रयोग आप कर सकते हैं, लेकिन आपको अपने ब्लॉग पोस्ट में कोई एक ऐसा वेब पेज नोटिफिकेशन का प्रयोग जरूर करना चाहिए, जिससे कि आप जो नया पोस्ट यहाँ पर लिख रहे हैं आपके सब्सक्राइबर को, आपके व्यूअर तक उसका अलर्ट यहाँ पर जो है ऑटोमेटिक पहुंच जाए। चलिए यहाँ पर देखते हैं फिफ्थ नंबर का प्लगइन जो आपको मोस्टली यूज करना चाहिए। इसका नाम है head footer and post injection. इसका मोस्टली प्रयोग होता है आपके जो कोड्स वगैरह होते हैं, जो एड वगैरह आप लगाते हैं या गूगल एडसेंस का जब अप्रूवल वगैरह आपको मिलता है तो जो कोड आपको मिलता है उस कोड को हेडर में लगाने की जरूरत होती है। तो ऐसे में आप इस प्लगइन का यूज यहाँ पर कर सकते हैं। इस प्लगइन के हेडर में जो भी कोड आप यहाँ पर जो है इंसर्ट करते हैं वो आपकी वेबसाइट पर नहीं दिखता है, वो केवल हेडर में रहता है लेकिन व्यूअर्स को नहीं दिखता है, जिससे कि आपके उस कोड के थ्रू जो भी वर्क यहाँ पर होना है वो आसानी से यहाँ पर हो जाता है। तो कुल मिलाकर आपको कई बार अपने WordPress ब्लॉग के हेडर में कोड को इंसर्ट करने की जरूरत होती है, तो ऐसे में आप इस प्लगइन का प्रयोग यहाँ पर कर सकते हैं, जो कि काफी यूजफुल आपके लिए हो सकता है। और जब आपका गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको मिल जाए तो एडवर्टाइजमेंट लगाने के लिए, एड प्लेस करने के लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि इससे बेहतर विकल्प भी मार्केट में गूगल के एडवर्टाइजमेंट प्लेस करने के लिए है, जिसके बारे में आगे मैं आपको यहाँ पर बात करूंगा।
लेकिन केवल हेडर में आपको कोई कोड को इंसर्ट करना है तो ये बेस्ट प्लगइन आपके लिए हो सकता है, जिसे मैं यहाँ पर यूज करता हूँ। हमारा जो सिक्स्थ नंबर का प्लगइन है वो है ads dot T X T manager. यहाँ पर भी जो है आपको एक कोड को पेस्ट करने की जरूरत पड़ती है। आपके WordPress website को आपको ads dot T X T manager में यहाँ पर ऐड करने की जरूरत पड़ती है, तो ये प्लगइन भी आपके लिए काफी यूजफुल यहाँ पर हो सकता है। केवल आपको गूगल का एक code ads dot T X T file यहाँ पर जो है इंस्टॉल करने के लिए इसका प्रयोग करना होता है। ज्यादा साइज भी इसका नहीं है और रैंकिंग भी यहाँ पर आप देखेंगे तो अच्छी है। मैं खुद इसका प्रयोग यहाँ पर करता हूँ। जो अगला प्लगइन हमारा है वो प्लगइन है यहाँ पर एड इंसर्टर के नाम से। जब आपकी वेबसाइट, जब आपका ब्लॉग मोनेटाइज हो जाए, जब आपके ब्लॉग को गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाए, तो आपको यहाँ पर अर्न करने के लिए, पैसे कमाने के लिए गूगल के एड अपने व्यूअर्स को यहाँ पर दिखाने होते हैं और इन गूगल के एड को सही तरीके से सही जगह पर इंसर्ट करने के लिए आपके पास एक प्लगइन की यहाँ पर जरूरत होती है। तो आप एड इंसर्टर का प्रयोग कर सकते हैं। इस प्लगइन के जरिए आप जहां चाहे, जिस भी जगह पर चाहे, यहाँ पर अपने गूगल के एड्स अपने व्यूअर्स को दिखा सकते हैं। इस एड इंसर्टर प्लगइन का प्रयोग किस तरह से करना है उसके बारे में भी मैंने जो है आपको इस वीडियो में जानकारी दे रखी है, जो कि आपकी हेल्प यहाँ पर कर सकता है। अगला जो प्लगइन यहाँ पर है वो है add to any share button. जब आपका व्यूअर आपकी पोस्ट वगैरह यहाँ पर पढ़ रहा है और आपने यहाँ पर add to any share button यहाँ पर लगा रखा है, तो उसे जो है कुछ बटनें दिखाई देती है, जिस तरह की आप इसमें सेटिंग करेंगे, व्हाट्सअप हो गया, फेसबुक हो गया, Twitter हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, जीमेल हो गया, तो आपकी पोस्ट यहाँ पर अच्छी है तो वो और भी लोगों को इन प्लेटफॉर्म पर आपकी पोस्ट जो है डायरेक्ट यहाँ पर सेंड कर सकता है, डायरेक्ट शेयर कर सकता है। उसे आपकी पोस्ट की लिंक कॉपी करके और फिर उस प्लेटफॉर्म पर विजिट करके शेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जिससे कि व्यूअर का टाइम यहाँ पर बचेगा और व्यूअर्स को भी आपके पोस्ट शेयर करने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, जिससे कि आपके WordPress साइट, WordPress पोस्ट, आपका आर्टिकल ज्यादा शेयर होगा और ज्यादा ग्रो करने के चांस यहाँ पर बनेगा। तो आपको add to any share buttons का प्रयोग यानी कि इस प्लगइन का प्रयोग यहाँ पर जरूर करना चाहिए। मैं भी इस प्लगइन का प्रयोग अपने blogs में यहाँ पर करता हूँ। अगला जो प्लगइन है वो है कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन। कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन का नाम आपने जरूर सुना होगा। आपको जब भी अपना ब्लॉग आप यहाँ पर बना रहे हैं, कोई नई वेबसाइट बना रहे हैं, कोई नया ब्लॉग आप यहाँ पर WordPress पर बना रहे हैं और उसे आप मोनेटाइजेशन के लिए यहाँ पर भेज रहे हैं, गूगल एडसेंस के अप्रूवल के लिए भेज रहे हैं, उससे पहले आपकी साइट पर आपको जो है कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन ऐड करने की जरूरत होती है। हालांकि ये जो है आप किसी और तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन आपकी वेबसाइट पर एक कॉन्टैक्ट अस नाम का पेज यहाँ पर जो है बना हुआ जरूर होना चाहिए। तो कॉन्टैक्ट अस पेज बनाने के लिए आप कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन नाम के प्लगइन का प्रयोग कर सकते हैं। इसे केवल इंस्टॉल कर लेने से आपका जो है कॉन्टैक्ट अस पेज यहाँ पर जो है कंप्लीट जनरेट हो जाता है, बन जाता है। तो इस प्लगइन का भी प्रयोग आप जरूर कीजिएगा। मैं भी इस प्लगइन का प्रयोग करता हूँ।
अगला और जो टेंथ नंबर का हमारा प्लगइन है वो है मुस। मुस के नाम से जो है ये प्लगइन आपको मिलेगा। ये प्लगइन आपके जो पोस्ट है, जो आर्टिकल है, उसमें जितने भी आप इमेजेस यूज कर रहे हैं उन्हें ऑटोमेटिक उनकी क्वालिटी बिना खराब किए जो है यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर देता है, उसे जो है कंप्रेस कर देता है, उसके साइज यहाँ पर जो है कम कर देता है, जिससे कि आपकी पोस्ट यहाँ पर स्मूथली ओपन हो जाती है, उसकी स्पीड यहाँ पर बढ़ जाती है और गूगल में रैंक होने के व्यूअर्स को देखने में जो है यहाँ पर किसी तरह की परेशानी नहीं होती है। तो आपको इस प्लगइन का भी प्रयोग यहाँ पर जरूर करना चाहिए। यदि आप अपने आर्टिकल में ज़्यादा पिक्चर्स, ज़्यादा इमेजेस यहाँ पर यूज करते हैं तो इस प्लगइन का प्रयोग आप जरूर करिए, ताकि जब भी आप यहाँ पर इमेज अपलोड करें तो ये ऑटोमेटिक आपकी इमेज को ऑप्टिमाइज कर दे, कंप्रेस कर दे और उसका साइज यहाँ पर जो है कम कर दे, ताकि आपकी जो पोस्ट है, जो आर्टिकल है, वो लोडिंग में यहाँ पर जो है ज़्यादा टाइम नहीं ले। तो इस तरह से आप इन 10 plugins का प्रयोग करते हुए अपने ब्लॉगिंग की जर्नी में ग्रो कर सकते हैं, अपने ब्लॉग पोस्ट, अपने आर्टिकल को गूगल में रैंक करवा सकते हैं और ये प्लगइन आपको आपकी ब्लॉगिंग की जर्नी में यहाँ पर बहुत हेल्प कर सकते हैं। मैं पर्सनल तौर पर भी इन प्लगइन का यूज अपनी सभी blogs में यहाँ पर करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज के इस विडियो में दी गई ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी पसंद आई होगी। ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसी तरह से यूट्यूब ब्लॉगिंग में tips, educational helpful, technical support knowledge के लिए हमारे इस चैनल syes talk को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।